सांसर डिपेंदर हुड़ा ने रोहतक में ग्रामेड इलाकों की हर सीएचसी के लिए अपनी ओर से कुल 18 ओक्सीजन कंसेटर बिज़वाए और आज रस्त किया कि इनके अत्रीक्ट अगर ओर भी ज़ट पड़ी तो तदकाल उन्हें उप्टलब्ट कराएंगे डिपेंदर हुड़ा के निदेश पर रोहतक जिले में हर जगा कम से गम दो ओक्सीजन कंसेटर और किसी किसी सीएचसी में अवश्यक्ता अनुसार तीन ओक्सीजन कंसेटर विद्रिद के गए हैं अब तक सापला CHC, किलोई CHC, मदिना CHC, लाखन माचरा CHC, कलानोर CHC, चिडी CHC, कनहोर CHC में ऑक्सीजन कंसेटेटर सोपे जा चुके हैं और कल तक मेहम CHC में भी ये पोह जाएंगे इस परकार सिर्फ रोह तक में करीब 18 ऑक्सीजन कंसेटेटर बाटे जा चुके हैं और इस करम को जारी रखते हुए पूरे परदेश में इनका वित्रण किया जा रहा है इस दोरान परमुकुरूप से विधायक शकुंतला खटक बलराम दांगी पुरू मुखे मंतरी चोदरी वुपेंदर सिंग हुड़ा के नीजी सचीव बंडित राज भाधुर संतलाल वदवा जगत कला अधीम मुझूद रहे दिपेंद हुड़ा पूरे हर्याना की ग्रामीड आचलो और छोटे कस्वों की सीएचसी में ऑक्सीजन कंसिट्रेटर पहुचाने की मोहिम में रगे हैं उन्होंने परदेश के स्वास्थे सचीव और विभिन जिलो की मुखे चिकिसा रिकारियों से बात करके ऑक्सीजन कंसिट्रेटर की आवर्शक्ता की जानकारी ली सौस्थे अरिकारियों ने हर जिले के हिसाब से ग्रामीन और छोटे कस्वों की सीएचसी के लिए परदेश में पुल पिचासी ऑक्सीजन कंसिट्रेटर की जुर्द पताई ऐसे में जरूरी है कि गाउं और छोटे कस्वों में मौझूद स्वस्थे केंद्रों पर आक्सीजन की उपलबता हो और आपाद स्थिती में कुरोना रोगी की जान पर कोई खत्रा ना हो उन्हें कहा कि हमारे पास संसादन सिविती होने के बाउजित पूरी कोशिश है कि ग्रामीड इलाकों में कुरोना रोग्यों को रहत मिल सके संसाद डिपेंदर हुटा खुद पिछले दो महीने से हर्याना की अलग-अलग जिलों में टीम डिपेंदर के हजार साथियों के साथ दिन रात लगकर कुरोना पीडियो तो कुम मदद पूचा रहे हैं कुरोना की दूसरी लहर के दुरान लोगों को आक्सीजन दवाईयां और इलाज के अबाव में दरदर बटकना पड़ रहा था अग कुरोना गाउं गाउं में फैल चुका है तो टीम डिपेंदर ने गाउं में आइसलेशन वाट बनाने का सेंटाइजेशन कराने घर पर आइसलेशन में कुरोना का इलाज करवारे रोकियों और अस्पताल में भरती मरीजों के परिज़ों के लिए भोजन का इंतजाम क पराने में जुटे हुए हैं इस पूरे काम की मॉनेंटरिंग खुछ सांसर दिपिंदर हुटा करते हैं और जहां कहीं जो पढ़ती है तो प्रचासन का अधिकारियों से बात करके समस्या का समधान कराते हैं हला बोल हर्यान